नमस्कर दूस्तों स्वागत है आपका फार्मरोक्स के यूटूब एज्यूकिस्टन चैनल में आज हम सिखने वाले हैं सफेद दाग और पीले धब्बे दूर करने वाली दवा के बारे में तो जिसको हम कहते हैं खास कर कि विटी लिगों की जो कंडिसन्स कहते हैं इसके अंदर आपके तवचा के उपर जो वो सफेद दाग देखने को मिलते हैं फिर ऐसा कहा जाता है कि तवचा का रंग जो वो बदलता है तवचा के उपर पीले धब्बे देखने को मिलते हैं तो यह medical conditions को हम वीटी लिगों की conditions कहते हैं तो इसके लाज में जो यूज होने वाली जो क्रीम है, कि जिसको हम अमी विस्तनागा क्रीम कहते हैं, तो इसके बारे में आज की लेक्चर के अंदर डीटेल में श्तडी करते हैं और जानते हैं कि किस तरह सी यह medication जो अपना काम करती है, कैसे यह सफेद दाग और पिले दबे दूर करने के लिए यूज की जाती है और कितने डोस में आप उसको यूज कर सकते हैं तो डीटेल में जानते हैं आज के लेक्चर के अंदर अमी विसनागा क्रीम के बारे में तो ऐसे ही समझो कि आपको बहुत सरी दववायू के बारे में सीखने था आप मैडिसिन कूर्स को जोइन कर सकते हैं फार्मरोक्स के अब उपर तो यह कूर्स जोइन करने ले आप आप हमें वाटसेप करे सकते हैं या फिर हमारी मोबाल लिगों के treatment में जो ही वो use की जाती है और उसके content की हम बात करें तो Ami Visna का जो ही उसके अंदर main chemical constituent है और उसके manufacture की हम बात करें तो SBL Private Limited जो ही उसके manufacture है और ये एक homeopathic pharmaceutical company है कि जिसका head office जो है वो Delhi में है आगे जानते हैं में तो ये जो medication का जो type है वो homeopathic medication है और detail में जानते हैं उसके बारे में आगे तो यहाप आप उसके label की study कर सकते हैं तो सबसे उपर आप लिखा हुआ देख सकते हैं यहापे की homeopathic medication है यह और Ami Visna का cream है कि जो खासकर SBL द्वारा जो बनाई जाती हैं तो manufacture की यहापे आप देखो तो जैपूर के plant में यह medication बनी हुई है और उनकी जो care for rate office की यहापे detail दी गई है Delhi के अंदर और SBL का यहापे detail देख सकते कि world class homeopathic करके उनका main जो वो detail यहापे दी गई हुई है तो use हम देखे तो सबसे पहले जो वीटी लीगों का जो problem होता है इसमें यह medication use की जाती है कि आपके त्वचा का जो रंग जो है वो change होता है कि यह जेखो कि आप पे जो white color के sport बने के जो सफेद दाग कहा जाता है फिर कई बार कुछ लोगों के skin जो यलो हो जाती है yellow color की यानि पीले color के धब्बे देखने को मिलते है skin के उपर hypopigmentation मल की जो pigmentation जो यह वाला आप देखो तो regular pigmentation है उसके कंपर में यह वाले area में आप देखो तो pigmentation कम हो जाने के करण वहाँ पे जो हो सफेद दाग देखने को मिल रहे है और साथो साज समझे के आपको itching भी होती है वहाँ पे तो itching में से भी relief देने के लिए यह medication जो यह वो use की जाती है तो simply समझे तो जो सफेद दाग की जो condition है तवचा का रंग बदलता है पीले दब्बे देखने को मिलते हैं तो यह conditions को जो हम witty lego कहते हैं तो उसकी लाज में यह cream जो ही वो use की जाती है उसके अलावा भी उसके दूसरे use हम देखे तो जो armpit का जो area होता है तो वहाँ पे समझे के आपको itching होती है वहाँ के skin में scaling देखने को मिलती है तो उसके लिए यूज की जाती है फिर zenital itching हो रही है फिर आपके belly button के आँसपस आपको समझो कि itching हो रही है जोahrención area में आसपस आपको itching हो रही है जो groin का area होता है हमारा वहाँ पे आपको itching हो रही के specially यह वाला area जो बनता है हमारी body का तो यह area फिर यह belly button के आसपास का एरिया है तो जो इचिंग होती है वहाँ पे उसमें से भी ये medication जो आपको रिलेप देती है तो यहाँ पे उसका आप label देख सकते हैं तो 25 gram का ये medication जो वो available होता है, homeopathythik medication है और amyvasna का जो उसके अंदर 7.5% जितना जो वो present होता है फिर दूसरा ध्यान आपको येद रखना है कि ये external use के लिए है कि for external use समलब के body के जो external part है वहाँ पे ही आपको जो उसको apply करना है फिर company के याप पे detail के GMPN ISO 9001 certified company है ये और अब आगे जानते हैं उसके dose के बारे में तो ये जो medication का जो dose रहता है वो खास कर आप दिन में 2 या 3 बार लगा सकते हैं आपके affected area पे के समझे कि आपके चहरे पे इस तरह के white sport हुए है आपके गरदन क्या सपास बने हुए या आपके पीट के उपर या फिर body के किसे भी part में है तो आप वो affected area पे दिन में दू या तीन बार ये cream जो लगा सकते हैं फिर आपके जो doctor या फिर pharmacist आपको जो suggest करते हैं उसके according to आपको जो यूज करने चाहिए फिर आपको कोई allergy हो जाती है ये medications लेने के बाद तो तुरंद उसको लेना बंद करने जाहिए तो कई बार क्या होता है कि बर्निंग यानि की जलन हो सकते है या फिर skin के उपर complications होने लगते हैं तो ऐसा कुछ भी होता है तो ये medication को लेना जो बंद कर दे और दूसरा safe alternative medication आपके doctor या फिर pharmacist से आप जो ये वो ले सकते हैं तो ऐसा ही समझे कि आपको detail में सेखना है बहुत सरी दवायों के बारे में आप medicine course को join कर सकते हैं ये course join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best